जय श्री राम, जय बजरंगबली। तो अगर आप सरकारी नौकरी के लिए ट्राई कर रहे हो और आपकी कभी आप एक नंबर से रह जाते हो, कभी दो नंबर से रह जाते हो, या आपका भाग्य आपका साथ नहीं दे रहा है, तो मैं आज आपको एक संकल्प बताने वाली हूँ। और अगर आप इस संकल्प को करोगे तो पहले दिन से आप इस संकल्प को करना शुरू करोगे और ग्यारहवें दिन तक आपकी जो मनोकामना है वो पूरी हो जाएगी। और ऐसा नहीं है कि पहले किसी की मनोकामना पूरी नहीं हुई, बहुत सारे लोग हैं जिनकी मनोकामना पूरी हुई है। और मैंने खुद का भी एक्सपीरियंस शेयर किया था कैसे मेरी जॉब लगी थी। और आप लोग भी अगर अपनी लाइफ में परेशान हो चुके हो तो आप भी संकल्प को कर सकते हो। लेकिन ये संकल्प करने के लिए आपको पूरी विधि का ध्यान रखना पड़ता है, पूरा संकल्प आपको अच्छे से लेना पड़ता है और विश्वास के साथ आपको ये संकल्प करना होता है, क्योंकि अगर आप विश्वास के साथ नहीं करोगे तो फिर इसका जो प्रभाव है वो नहीं हो पाएगा। आपको पूरे सच्चे दिल से इस संकल्प को पूरा करना होगा और इसके जो भी नियम है उनको अच्छे से निभाना होगा। और बहुत सारे लोग हैं जो कमेंट करके बताते हैं कि उनका जॉब लग गई थी। मैं अपनी एक फ्रेंड की आपको एक्सपीरियंस शेयर करती हूँ कि उनका वीडियो का एग्ज़ाम क्लियर हो गया और उनकी सिस्टर है, उनका भी प्री क्लियर हो चुका है एक एग्ज़ाम का, तो अभी मेंस होना उसका बाकी है। तो आप भी अगर अपनी लाइफ में परेशान हो सकता है कि हनुमान जी की प्रेरणा से ही आपके सामने वीडियो आई हो। तो इससे पहले मैं आपको बताना शुरू करूँ, आप लाइक और कमेंट में जय श्री राम लिख दीजिए और अगर आप इस चैनल में पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर सकते हो। और इसके अलावा मैंने आपको कहा था जो भी लोग अपनी कुंडली के बारे में जानना चाहते हैं, अभी जो स्टार्टिंग के दस कमेंट्स होंगे उनके बारे में मैं बता दूंगी। और बहुत सारे सब लोग गुस्सा हो जाते हैं कि हमने करा है, इतनी बार कमेंट किया है, आप बताते नहीं हो। तो जब बहुत सारे कमेंट हो जाते हैं ना इकट्ठे, बहुत पुराने होने लग जाते हैं वो, फिर वो मैं देख नहीं पाती इतने सारे कमेंट्स। मैंने आपको बोला मैं शुरू की दस बताती हूँ, तो वो मैंने दस बताई है अभी तक जितनी बार भी मैंने बोला है। उसके अलावा अगर कभी मेरे सामने कोई वीडियो मतलब कोई कमेंट होता है उसमें उन्होंने प्रॉब्लम लिखी होती है, मुझे लगता है ये इंसान सच में परेशान है, तो मैं बता देती हूँ। अच्छा, तो चलो मैं आपको संकल्प स्टार्ट करती हूँ। तो आपको नौकरी के लिए अगर आप ये संकल्प कर रहे हो तो देखो आज ये वीडियो आएगी आपके यहाँ संडे, और उसके बाद आप ट्यूसडे से ये संकल्प शुरू करोगे। मंगलवार या शनिवार से ही आप ये संकल्प शुरू कर सकते हो, उसके अलावा और कोई दिन नहीं। और अभी तो वैसे भी नवरात्रि चल रही है और अष्टमी है उस दिन मंगलवार को, तो बहुत ही शुभ दिन है, तो आपको ज़रूर करना चाहिए इस मंगलवार से। आपको ग्यारह दिन का संकल्प करना है हनुमान चालीसा का। मंगलवार से आप शुरू करोगे, सुबह या शाम किसी भी वक्त आप हनुमान चालीसा का पाठ करोगे सात बार लगातार। लेकिन ये याद रखना कि आपको सेम टाइम पे ही पढ़ना है फिर पूरे ग्यारह दिन। जैसे कि आप मंगलवार को सुबह दस बजे पढ़ रहे हो हनुमान चालीसा, सेवन टाइम्स आपको पढ़ना है, तो पूरा ग्यारह दिन आप उतने बजे ही पढ़ोगे। तो आप पहले देख लेना आप किस समय उसको कर पाओगे।
और सुबह या शाम कभी भी कर सकते हो। बस इतना याद रखना कि नहाना आपको संकल्प करने से पहले ही है। मतलब ऐसा नहीं आप सुबह नहा लो और आप संकल्प के लिए शाम को हनुमान चालीसा पढ़ रहे हो, तो अगर शाम को पढ़ना है तो शाम से संकल्प पढ़ने से पहले ही नहाओ फिर आप शाम को, क्योंकि उसके बाद आपको वॉशरूम वगैरह नहीं जाना है। रेड कपड़े आपको पहनने हैं और अपने सामने हनुमान जी की एक तस्वीर लगानी है, उनके सामने दिया जलाना है, तिल के तेल का दिया जलाना है आप लोग को। किसी ने पूछा था घी का भी जला सकते हैं, तो हाँ जला सकते हैं। और उसके बाद आपने उनके सामने पुष्प चढ़ाने हैं, फ्रूट या जो भी प्रसाद के रूप में आप लाए हो उनके सामने रख देना है। उसके बाद आपको हाथ में थोड़ा सा जल लेना है, नहीं पहले आप तांबे के लोटे में जल भर के रख देना साइड में। उसके बाद आपने हाथ में थोड़ा सा जल लेना है, थोड़े से चावल लेने हैं और दो लौंग लेनी है और एक सिक्का लेना है और संकल्प करना है कि आप ग्यारह मतलब बोलना है कि मैं अपना नाम इस जगह पे, इस जगह से और इस दिन इस समय ये संकल्प ले रहा हूँ कि मतलब ग्यारह दिन तक सात बार हनुमान चालीसा का पाठ करोगे आप। और ये और ये मंत्र जो आपको स्क्रीन पे दिख रहा है बोलते हुए आपको ज़मीन पे छोड़ देना है सब कुछ। वो जो लौंग थी आपको लोटे में रख देनी है दोनों, और सिक्का भी। बाकी चावल वगैरह अभी क्योंकि उधर ही रहने देना। उसके बाद आप हनुमान चालीसा का पाठ करोगे सात बार लगातार, मतलब one times, two times, three times, ऐसे सात बार पढ़नी है। उसके बाद हनुमान जी की आरती करके आपको प्रसाद उनको लगाना है और वो प्रसाद खुद भी खाना है और सबको खिला देना है। जो भी संकल्प करेगा वो पर्सन ग्यारह दिन तक प्याज लहसुन का खाना नहीं खाएगा। और उसके अलावा ब्रह्मचर्य का पालन करना है, किसी के बारे में बुरा नहीं बोलना है और भगवान पे पूरा श्रद्धा के साथ ये चीज़ करनी है और कुछ भी गंदा नहीं खाना है, तामसिक खाना नहीं खाना है, अपना बस घर का खाना खाना है, बस प्याज लहसुन नहीं होनी चाहिए उसमें। इस तरीके से आपको संकल्प करना है। फिर अगला दिन आएगा आपका बुधवार, मंगलवार के बुधवार, उस दिन भी आप सेम करोगे, बृहस्पतिवार ऐसे रिपीट करते रहोगे। जिस दिन ग्यारहवां दिन आएगा उस दिन आपने ये सब चीज़ें करने के बाद वो लोटा वहाँ से उठाना है। पूरे ग्यारह दिन तक आपने उसे टच भी नहीं करना है, वहाँ से हटाना भी नहीं है, आप ढक के रख सकते हो ताकि कुछ गंदा ना हो। उसके बाद आपने वो जल घर में छिड़कना है, खुद भी पीना है। अगर किसी और के लिए संकल्प किया है तो आप उसको भी पिला सकते हो, किसी और के लिए भी किया जा सकता है ये संकल्प। और वो जल आप रख सकते हो, रोज़ थोड़ा थोड़ा घर में छिड़क दो, पवित्र जल बन जाता है। उसके बाद अगर कोई बीमार है तो उसको पिला सकते हो, वो स्वस्थ हो जाएगा। तो इस तरीके से आप हनुमान चालीसा का पाठ करेंगे तो आपकी हर एक मनोकामना हनुमान जी पूरा करेंगे। तो जय श्री राम, भगवान आपकी हर एक मनोकामना पूरी करे, जिस भी मनोकामना से आप ये संकल्प करो। और नवरात्रि की बहुत शुभकामनाएं।